Hello friend, welcome back to my channel. तो आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं बीएसई लिमिटेड के ऊपर। स्टॉक में ऑलरेडी स्टॉक स्प्लिट हो चुका है, जिसके बाद प्राइस एडजस्टमेंट भी आपको हो चुका है। तो अब आगे हम लोगों का क्या यहाँ पे प्लान होना चाहिए, किस लेवल तक स्टॉक नीचे आ सकता है, कहाँ पे हम लोगों को एक अच्छा बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकता है, सभी चीज़ों पे हम लोग डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ हम लोग डिस्कशन करेंगे आईजीएल के ऊपर भी, और उसके साथ ही हम लोग डिस्कशन करेंगे पिरामल एंटरप्राइजेज के ऊपर ही, क्योंकि इसके ऊपर भी आपको बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी। तो यहाँ पे हम लोग सभी स्टॉक्स में एक एक करके डिस्कशन करेंगे, लेवल्स को देखेंगे, किस लेवल पे हम लोग बाइंग कर सकते हैं, कहाँ पे हम लोगों का रिस्क कम हो सकता है और क्या हम लोगों का आने वाले समय में प्लान होना चाहिए। तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से देखिएगा, और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है, एनालिसिस अच्छा लगता है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि हम लोग लगातार इसी टाइप के एनालिसिस कंटेंट जो है इस चैनल पे पोस्ट करते रहते हैं। साथ ही साथ स्विंग ट्रेडिंग और इंट्राडे के लिए स्टॉक्स के लिए भी जो है हम लोग यहाँ पे आपको वीडियो पोस्ट करते रहते हैं। तो अगर आप लोगों ने वीडियो को नहीं देखा है तो एंड स्क्रीन पे आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल पे विजिट करके भी यहाँ पे वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए अब जो है एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बीएसई लिमिटेड के ऊपर। तो याद होगा जब इससे पहले हम लोगों ने बात किया था बीएसई के ऊपर, उस टाइम में आपको स्टॉक स्प्लिट नहीं हुआ था, two thousand, two thousand two hundred के अराउंड ब्रेकआउट दिया था आपको स्टॉक, और उसके बाद उसी वीक में बहुत ही अच्छा जो है यहाँ पे हम लोगों को एक 2800 तक का मूवमेंट देखने को मिला था, और नेक्स्ट वीक भी आपको कैरिड आउट हुआ था। यहाँ पे अगर देखेंगे तो सेम हम लोगों को देखने को मिला था, इससे पहले हम लोगों ने डिस्कशन किया था, आपको ये एक जोन का ब्रेकआउट हुआ था, क्योंकि यहाँ पे एक अच्छा कंसोलिडेशन हुआ था, नाइन टू टेन वीक का यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ था। उसके बाद आपको यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट हुआ था ऊपर की साइड। तो वापस से अगर देखेंगे तो स्टॉक स्प्लिट होने के बाद या फिर बोनस इशू होने के बाद जनरली क्या होता है, लोग ऊपर के लेवल पे आपको यहाँ पे एक बार के लिए थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, क्योंकि जो लोग 200, 300, 400 रुपए के राउंड से आपको यहाँ पे लिए होंगे उनको ऑलरेडी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट वहाँ पे दिख रहा होगा। तो इसलिए जो लोग भी आपको 2 से 3 टाइम या फिर 4 टाइम का प्रॉफिट जिन लोगों को भी दिख रहा होगा वो लोग एक बार के लिए जरूर प्रॉफिट बुक करने के लिए देखेंगे, क्योंकि उनके पास जो है अब क्वांटिटी ज़्यादा हो गया है, तो वो लोग थोड़ा क्वांटिटी में प्रॉफिट बुक करने के लिए जरूर देखेंगे। तो इसी वजह से जनरली बोनस या फिर स्प्लिट होने के बाद आपको स्टॉक में एक रिट्रेसमेंट मूव देखने को मिलता है, और रिट्रेसमेंट मूव आना भी चाहिए, क्योंकि अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो लास्ट वीक में ऊपर की साइड से आपको एक अच्छा सेलिंग प्रेशर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। 1000 के लेवल के ऊपर से आपको एक अच्छा सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। इस वीक में भी आपको ऊपर के लेवल से बहुत ही अच्छा एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है, और यहाँ पे भी इन्वर्टेड हैमर कैंडल जो है आपको फॉर्म हुआ है। एक अप ट्रेंड में स्टॉक, वहां पे इन्वर्टेड हैमर कैंडल का फॉर्मेशन वो जो है आपको एक निगेटिव शो करता है, यहाँ पे वीकनेस शो कर रहा है स्टॉक में, तो स्टॉक यहाँ पे आपको रिट्रेस बैक हो सकता है। रिट्रेसमेंट कहाँ तक हो सकता है, तो यहाँ पे 750 760 ये जो जोन है ये आपको एक सपोर्ट की तरह अब काम करने वाला है, तो इस लेवल तक आपको रिट्रेसमेंट हो सकता है। उसके बाद डिसाइड होगा जो आपको यहाँ से स्टॉक बाउंस करता है या फिर इस सपोर्ट जोन को ब्रेक करता है। तो यहाँ तक तो आपको वेट करना चाहिए, 750 760 के जोन का वेट कीजिए। उसके बाद हम लोग यहाँ पे देखेंगे जो स्टॉक यहाँ पे आने के बाद आपको कैसे रिएक्ट कर रहा है, यहाँ पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है या फिर ये सपोर्ट को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। तो इन सभी चीजों के बाद अगर यहाँ से बाउंस करता है, अगर हम लोगों को यहाँ पे कोई भी पॉजिटिव साइन एक शो होता है, पॉजिटिव कैंडल बनता है वीकली चार्ट में, तो हम लोग यहाँ पे पोजीशन बनाने के लिए देख सकते हैं। स्टॉप लॉस भी यहाँ पे कम होने वाला है, क्योंकि अगर आप सपोज यहाँ पे पोजीशन बनाते हैं, अगर यहाँ पे आप पोजीशन बनाते हैं तो आपका स्टॉप लॉस ये होने वाला है, आपको ऑलमोस्ट यहाँ पे 285 का स्टॉप लॉस होने वाला है। लेकिन अगर आपका पोजीशन यहाँ पे बनता है 775, 780 के राउंड बनता है, तो आपका यहाँ पे स्टॉप लॉस 185 पॉइंट का होने वाला है। इसका मतलब यहाँ पे अगर आप पोजीशन बनाते हैं तो आप एडिशनल इतने पॉइंट का रिस्क ले रहे हैं जो कि आपको यहाँ पे नहीं लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है जो स्टॉक अभी और नीचे आ सकता है, चार्ट क्लियरली बोल रहा है, तो अभी आपको वेट कर लेना चाहिए। तो जो लोग भी यहाँ पे पोजीशन फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हैं उन लोगों को वेट करना चाहिए। जो लोग ऑलरेडी आपको, अब सपोज बहुत से लोगों ने आपको 250, 300 इन सभी लेवल से 500 के लेवल से पोजीशन बना के रखा है, तो वो लोग ऑलरेडी वेट कर सकते हैं, क्योंकि एक तो ऑलरेडी वो प्रॉफिट में है, साथ ही साथ वो अभी ये सपोर्ट लेवल भी जो है वो उनके प्राइस से ऊपर है, तो वो लोग कंटिन्यू वेट करके रख सकते हैं, उनका बाइंग प्राइस नीचे है। लेकिन अगर आप फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हैं तो फिर आपको यहाँ पे वेट करना चाहिए। वेट कीजिए 760 770 के लेवल पे। अगर यहाँ पे बाउंस का साइन शो करता है तो फिर हम लोग यहाँ पे बाई करने के लिए देखेंगे, नहीं तो हम लोग और फर्दर वेट करेंगे। सेकेंड स्टॉक की बात करें आईजीएल, आईजीएल के स्टॉक में ऑलरेडी बहुत बड़ा गिरावट हो चुका है और यहाँ पे अगर देखेंगे तो 500 से 350, 325 के अराउंड तक आपको फॉल हुआ था। उसके बाद आपको यहाँ पे एक रिकवरी देखने को मिला। यहाँ पे रिकवरी देखने के बाद बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे जी यहाँ पे आपको बाइंग मोमेंटम आ गया। तो देखिए इतना बड़ा कभी भी अगर एक डाउन मूव होता है तो उसके बाद रिट्रेसमेंट यहाँ पे एक होना था और रिट्रेसमेंट यहाँ पे आया है। इस वीक में अगर देखेंगे तो वापस से एक बियरिश इंगल्फिंग कैंडल बना है। अब यहाँ पे एक जो है आपको पॉसिबिलिटी क्या है, यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी है। एग्रेसिव सेलिंग यहाँ पे आपको 320 के नीचे ही होगा, इस लेवल के नीचे ही एग्रेसिव सेलिंग हो सकता है। और यहाँ पे बाइंग का अपॉर्चुनिटी कब मिलेगा, पहले हम लोग सेलिंग पे बात करें। यहाँ पे जब ये स्विंग लो ब्रेक होगा आप यहाँ पे भी एक सेल पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी आपको क्लियरली दिख रहा है वीकली चार्ट में एक बियरिश इंगल्फिंग कैंडल ऑलरेडी बन चुका है। तो यहाँ पे जो है आप ऑलरेडी शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल भी है, क्योंकि अगर आप इस लेवल पे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे तो इससे पहले ये लेवल एक सपोर्ट की तरह काम किया था और सेम इसी लेवल पे आप देखिए यहाँ पे वापस से रेसिस्टेंस लेके नीचे की ओर मूवमेंट स्टार्ट किया है। अब यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी है। पहला पॉसिबिलिटी है ये यहाँ पे फर्स्ट टाइम अप ट्रेंड में लिया, वापस से सेलर एक्टिवेट हुए हैं। अगर सेलर इस लेवल को ब्रेक नहीं कर सकते हैं, 320 के लेवल को ब्रेक नहीं कर पाएंगे और बायर अगर 400 के लेवल को वापस से ब्रेक करवाने में आपको सक्सेसफुल हो जाते हैं तो फिर आपको यहाँ पे एक अच्छा ट्रेंड रिवर्सल दिख सकता है, जैसा कि हम लोगों ने डबल बॉटम के पैटर्न के फॉर्मेशन में आपको यहाँ पे बात किया था। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है, एंड स्क्रीन पे आपको लिंक मिल जाएगा, तो अगर आप भी उस वीडियो को देख लेंगे तो आपको ज्यादा क्लैरिटी आ जाएगा। तो यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी ये है जो आपको यहाँ पे डब्ल्यू पैटर्न का फॉर्मेशन हो सकता है, लेकिन जब तक नहीं होता है हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी ये है, तो उस केस में 400 के ऊपर अगर बायर ले जाने में सक्सेसफुल होते हैं, वहां पे उनको सफलता मिलती है, तो हम लोग वहां पे बाई करने के लिए देखेंगे। लेकिन अगर 320 के नीचे ब्रेकडाउन हो जाता है तो फिर हम लोगों को यहाँ पे 250 का लेवल इजीली देखने को मिल सकता है। तो अभी जो है जिनको भी बाइंग पोजीशन बनाना है आईजीएल में, वो लोग वेट करेंगे शॉर्ट टर्म के लिए, शॉर्ट करने के लिए देख सकते हैं छोटे टाइम फ्रेम में, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी एक निगेटिव कैंडल बन चुका है वीकली चार्ट में और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट लेवल पे बना है। ये लेवल पहले भी रेसिस्टेंस की तरह काम कर चुका है, तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म में शॉर्ट करने के लिए देख सकते हैं, लेकिन बाइंग करने के लिए अभी आपको यहाँ पे नहीं दिखना है। या तो यहाँ पे एक डबल बॉटम का फॉर्मेशन होने दीजिए, उसके बाद यहाँ पे कोई भी बुलिश साइन लेके आप 350 के ऊपर पोजीशन बना सकते हैं, या फिर 400 के ऊपर के लेवल का वेट कीजिए, वहां पे आप पोजीशन बना सकते हैं। थर्ड स्टॉक की अगर हम लोग बात करें पेल पिरामल एंटरप्राइजेज, यहाँ पे भी अगर देखेंगे तो एक अच्छे कंसोलिडेशन के बाद नीचे की साइड ब्रेकडाउन हुआ, वापस से आपको यहाँ पे 2 से 3 वीक 2000 के ऊपर नीचे ले जाने का कोशिश किया यहाँ पे सेलर्स ने, बट सेलर्स यहाँ पे सक्सेसफुल नहीं हो पाए 2000 के नीचे क्लोज होने का। याद रखिएगा यहाँ पे आपको नीचे सस्टेन जरूर किया है बट आपको क्लोजिंग नहीं दे पाया है। कंटिन्यूअसली 3 वीक अगर देखेंगे 2000 के नीचे क्लोजिंग नहीं दे पाया, वापस से इस वीक में बहुत अच्छा एक बुलिश मोमेंटम हुआ, तो यहाँ पे एक फ्रेश डाउन ट्रेंड था, वापस से यहाँ पे जो है फिर से सेलर्स एक्टिवेट हुए हैं। यहाँ पे भी सेम है, अगर यहाँ पे 2000 के नीचे जब तक क्लोजिंग नहीं होता है यहाँ पे फ्रेश सेलिंग नहीं होगा, लेकिन अगर यहाँ पे फ्रेश बाइंग भी किन्हीं को करना है तो वेट करेंगे 2260 2270 के ऊपर, एक बार क्लोज होने दीजिए वीकली कैंडल को, उसके बाद ही हम लोग यहाँ पे जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं फ्रेश अप ट्रेंड का। इन बिटवीन 2260, 2270 से 2000 इन बिटवीन जो है यहाँ पे स्टॉक प्राइस थोड़ा सा कंसोलिडेट हो सकता है। एक बार आइदर साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देने दीजिए, उसके बाद ही हम लोग यहाँ पे फ्रेश पोजीशन बनाने के लिए देखेंगे। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को सभी लेवल्स क्लियर हो गए होंगे।
अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। धन्यवाद।